विश्वुवन्दनियां तदागत बगवान गौतम दूद। बोधी सत्व डॉक्टर बाबासा बंबेडकन इनके विचारों को प्रथमित्रिवार आपिवादन करता हूं विचार मंच पर उपस्तिप भुद्धी सोसाइटी ओफ इंडिया भारती बहुत मासवा के राश्टी अधिक्ष प्रस्टी चेर्मेन अशुक मुकुंदरावंबेडकर जी विचार मंच पर उपस्तित बुद्धिस सोसाइटी ओफ इडिया के नेशनल सेक्रेटरी राश्टियर मासचीव बालासाथ वाईकवार जी दिल्ली प्रदेश के अथिक्ष सी येज बंडारी जी दिल्ली प्रदेश के सभी कारेकारने और अधर्णिया बंडनिया भिक्कुगर और यहां उपस्तित सभी मेरे भाहियों को भेनों को राजहतर अंबेडकर का जय भीड आज 14 ओक्तोबर इसी दिन डॉक्तर बाबा साब अंबेडकर जी ने नाखपूर के दिक्षा भूमी में बहुत अधम की दिक्षा 14 ओक्तोबर 1904 को लिए भणारी जी ने उसे बिप्ति की हिए थी कि 14 ओक्तोबर को हमको भी यहां पे प्रोग्राम लेना है लेकिन आज की जो स्तिती है मैंने उनको कहा स्रिफ बाबा साब अंबेडकर जी ने 14 ओक्तोबर 1906 को नाखपूर में बहुत धम की दिक्षा लिया है तो उसी के याद में यहां पर प्रोग्राम लेने के बज़ा है बाबा साब अंबेडकर ने अगर वहां पर बहुत धम की दिक्षा लिया है तो यहां पर भी बहुत धम का दिक्षा का कारेक्रम आयुजित करो वरना हम कर क्या रहे हैं बाबा साब अम्बेड करजी ने 14 ओक्तोबर को वहाँ दिक्षा लिए तो यहाँ पर हाथ जोड़ते हैं आपका काम होगे हमारा काम स्क्राइब हाथ जोड़ना है यही पर बाबा साब कारवा हम लोगों ने रोक के रखा आज भी लाखो लोग नाकपूर में गए होगे नाकपूर में जाने के बाद बाबा साब अम्बेड करजी ने जहाँ पर बहुत ध्रब के दिक्षा लिए वहाँ पर जाके बाबा साब अम्बेड करजी को अभिवादत करके घर पे लोड़ जाएंगे रिजर्ट जीरो 15 लाक 16 लाक लोग एक जगह पर इखटा होते हैं और बाबा साभ अम्बेटकरजी ने किया हुआ काम उसको नमन करते हैं और घर लोड़ जाते हैं खुद कुछ नहीं करते हैं खुद को कुछ नहीं करना है यानि बाबा साभ अपने हमारे लिए जो किया वही वही तक है हम कुछ नहीं करने वादे और इसलिए आज भारत की स्थितिय ऐसी हो गई है यानि बाबा साभ अम्बेटकरजी ने 14 अक्तोबर को जो धम की दिक्षा ली 9 लाक लोग उस प्रोग्राम में शामिल दिक 9 लाक लो 14 अक्तोबर को वह दिक्षा का प्रोग्राम बाबा साभ अम्बेटकरजी का संपन्न हुआ दूसरे दिर बाबा साभ अम्बेटकरजी का यानि 15 अक्तोबर 1956 को बावा साभ अम्बेटकरजी का मुख्य पाश्वन हुआ और 16 अक्तोबर को फिर से जाके बावा साभ अम्बेटकरजी ने चंद्रपूर में बहुत धमकी दिक्षा वापस ग्रेंड की और लाखों लोगों को बहुत धमकी दिक्षा दी और उसके बाद बावासाब अम्बेड कर वही नहीं रुपते 15 डिसेंबर 1956 को मुंबई के सबसे बड़े ग्राउंड में रेस कोर्स का जो ग्राउंड है जहापर अमिर लोग घुडों के उपर पैसे लगा के जुआ खेलते है वह सबसे बड़े ग्राउंड पे बावासाब अम्बेड कर जी ने बहुत धम के दिक्षा का कारेक्रम आयोजित किया और उस प्रोग्राम की उस बहुत धम के दिक्षा के कारेक्रम की जानकारी ऐसी है एक किताब में मुझे वो जानकारी मिली कि मुंबई में जितने भी कपड़ों के दुकाने है उन कपड़ों के दुकानों में एक भी वाइट शर्ट, वाइट पैंट, वाइट सारी जो हम लोग दम्म के दिक्षा के प्रोग्राम में सफेद कपड़े पहन कर आते हैं वो सफेद कपड़ा एक भी बेचने के लिए विक्री के लिए उपलब्द नहीं था इतनी बड़ी संक्या में मुंबई के सारे दुकानों से सफेद कपड़े विग गए थी इतनी लोग बाबा साब अंबेर करजी के 15 डिसेंबर 1956 के प्रोग्राम में शामिल होने वाले मगर बाबा साब अंबेर करजी का इसी दिल्ली में 6 डिसेंबर को 5 डिसेंबर को ही बाबा साब अंबेर करजी का महा परिनिर्वान हो गया और पंद्रा डिसेंबर का जो बाबा साब अम्बेड करजी का निरतारी कारेकरम था मुंबई का वो हुआने और उसके बाद कलकत्ता का प्रोग्राम था और उसी तरह से बाबा साब अम्बेड करजी के ये बहुत धम के दिक्षाक के कारेकरम पूरे भारत वर्ष में लग गए थे उसका schedule बन चुका था लेकिन 6 डिसेंबर बाबासाब अंबेटकरजी का महा पर निर्वान हो गया और वो जो धम दिक्षाक के कारेकरम थे वो रुप गए और उसका परिणाम आज ऐसा हुआ है जिन बाबासाब अंबेटकरजी ने खोशना की थी कि मैं भारत को बहुदमय बनाऊंगा और उस सफर के और बाबासाब अंबेटकरजी ने अपना कारवा बढ़ा दिया था 9 लाख लोग एक दिन में बाबासाब अंबेटकर जी अगर बहुत इस देश में दिक्षा देते हैं उन लोगों को बहुत बनाते हैं दूसरे दिर फिर से जाके उतने ही संख्या में बहुत दम की दिक्षा देते हैं और अगरे कारे करम दिक्षा के लगाते हैं यानि इसका मतलब अगर बावा सब अमेड कर बहुत दब के दिक्षा के कारेक्रम इसी तरह से अगर उसको कंटीनियू रखते तो करोड़ों में आज मुतिस्ट होते लेकिन भारत सरकार के आकड़ों के अनुसा बताना चाहूंगा बावा सब अम्बेड कर घुसना करते हैं मैं भारत को बादोर्पमय बनाओंगा 2011 में ये इंडियन सेंसस जो जन्गन्ना करते हैं उन्होंने अपने अकड़े दिए है कि भारत में हिंदू किitने है मुसलिम कितने है क्रिशल कितने है जयन कितने और बहुत कितने है उसमें भारत सरकार ने लिखित स्वरुप में ये इस देश में हम लोगों को कहा कि इस देश में बहुत कितने रेते हैं देखो बाबा साथ घुशना कर रहा है मैं भारत को बहुतों में बनाऊंगा और भारत सरकार कहती है कि इस देश में बहुत है 0.6% एक परसंट पी इस देश में बुद्विश्ट नहीं है इस तरह के आखड़े इस देश नहीं रखे 2011 के इंडियन सेंसस के वेबसाइट के गवर्मेंट के ओफिशल साइट पे जाकर आप चेक कर लिजिएगा 0.67% यानि एक टक्ता भी इस देश में बहुत नहीं रहते इस तरह के आखड़े खुद भारत सरकार ने दिये और इसलिए मैंने कहा अगर आपको प्रोग्राम चाहिए मेरे प्रोग्राम की एक ही कंडिशन होती है मेरे प्रोग्राम हर स्टेट में हो रहे है महरास्टर में हो रहे है आंध्रा में हो रहे है अलग-अलग स्टेट में हो रहे है उत्तर प्रदेश में हो रहे है अभी कल उत्तर प्रदेश जाके पर उसो हरी आना जाना है हर एक state में हो रहे हैं कि एक ही condition मेरी होती है एक ही condition है उनको पहले बहुत रधमकी दिक्सा देना आज बहुत रधमकी दिक्सा देवे हो तो मैं आता हूँ वरना मेरे को कोई interest नहीं आने की और इसलिए मैंने भंडारी जी से क्या कि स्रिफ प्रोग्राम मनोरंजन का नहीं होना चाहिए कुछ रिजल्ट उसमें से मिलना चाहिए और इसलिए आज जो फॉर्म मैंने आपको दिये है ये फॉर्म आप जैसे ही हमको भरके दोगे ये जो दिक्षा के सर्टिफिकेट्स हमने बनाए है दिक्षा के सर्टिफिकेट आपको दिये जाएगे और उसकी कार्बन कॉपी हमारे पास होगी यानि आज यहाँ पर आप लोग 100, 200 लोग जितने भी लोग बहुत धमकी दिक्षा लेने वाले हो उसकी कार्बन कॉपी मेरे पास आती है और उसके carbon copy से एक register के उपर हम entry करते हैं एक register के उपर entry करते हैं और register में Buddhist Society of India ये एक public trust है हर साल हमको charity commissioner को अपने-पने audit देना पड़ता है अपने-पने reports देने पड़ते हैं तब जाके ये जो carbon copy में जिस जिसको original धम्मदिक्षा का copy हम ने दिया है उसकी carbon copy का अवाल हम charity commissioner को देते हैं यहने दिली में 14 October 2017 को कितने लोगों ने पहुत हमकी दिक्षा दिये ये मुझे 21 March 2018 को सरकार को बताना पड़ता है और ये जो हमारे आकड़े आज जो आप लोग मेरे सामने बहुत वेटे हो आप सभी लोग मुझे सुनने आ रहे हो बंते जी को सुनने आ रहे हो तो आप लोग बुद्धिस्टी हो हो ना सभी लोग बुद्धिस्ट हो सभी लोग लेकिन मैं आपका भ्रहम दूर करना चाहता कितने लोगों ने बहुत धम की दिक्षा यहां पर ली है प्रमान पत्र है सब के पास तो हम लोग बहुत धम की दिक्षा ले रहे हैं हमारे पास कोई प्रूफ ही नहीं तो अगर आप लोग बहुत धम की दिक्षा ले रहे हो और जो आपको दिक्षा दे रहा है वो सरकार को नहीं बता रहा कि मैंने इतने लोगों को बहुत दम की दिक्षा दिये सरकार को कहां से पता चलेगा सरकार को कोई पता नहीं चलेगा और इसे ये का हम लोग कर रहे हैं हम लोग जितने लोगों को बहुत दम की दिख्षा दे रहे हैं दूसरा आवाल, दूसरा आकड़ा हम सरकार को देते हैं कि इतने लोगों को हम लोगों ने बहुत दम की दिख्षा दी है आप लोगों को याद होगा आपके ही दिल्ली में एक जंतरमंतर में एक बड़ी रैली हुई जब भीमार्मी और वो जो अत्याचार हुए सहारणपूर में जो अत्याचार हुए अनेक लोग वहाँ पर गए अनेक नेता नेता वहाँ पर गए उस साहरनपूर की गटना के बाद अनेक लोगों ने अनेक अस्वासने वहाँ पर दी कि हम आपको एक लाख रुपे देते हैं हम आपको कुछ नोकरी देते हैं मेरे पास कुछ लोग आए कि साहब आप भी साहरनपूर आए और वहाँ के लोगों का दुख सुने और लोगों ने मुझसे विंदी की कि आप क्या देने वाले मैंने कहां मैं आपको कोई नोकरी नहीं देने वाला मैं आपको कोई पेसर नहीं देने वाला मैं आपको कोई घरदार नहीं देने वाला लेकिन मैं आपको बहुत धन की दिक्सा देना चाहता हूँ क्या बहुत धन की दिक्सा लोगे